स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से। आप देख रहे हैं wah simple, मैं आपके साथ सैयद शमशाद हुसैन। आज जो योजना लेकर आया हूं बिहार सरकार उद्योग विभाग की तरफ से, ये बहुत ही महत्वपूर्ण योजना है और बहुत ही पर्सनली मुझे अच्छा लगा, क्योंकि इस योजना में जो दो लाख रुपए आपको मिल रहे हैं उसमें किसी भी प्रकार का आपको कोई इंटरेस्ट नहीं देना है, ना ही पैसा रिटर्न करना है, ना ही आपको उसको चुकाना है। ठीक है, ये पूरा का पूरा आपको सब्सिडी है। और ये जो पैसा दो लाख रुपए मिलेगा, इसके लिए ऑनलाइन अप्लाई कब से चालू होगा, कौन-कौन से लोग ले सकते हैं, कितना किस्तों में पैसा मिलेगा और इसमें क्या-क्या आप छोटे-छोटे उद्योग लगा सकते हैं। ठीक है, जो पैसा का यहाँ पर जो रेशियो रखा गया है वो कितने टर्म में आपको मिलेगा, सब कुछ हम विस्तार से डिटेल से बताएंगे, तो इस वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। बड़ा ही सटीक और बड़ा ही आसान भाषा में हम आपको समझाने जा रहे हैं। देखिए, राज्य के विभिन्न वर्गों के गरीब परिवारों के आर्थिक विकास के लिए bihar laghu udyami yojana की स्वीकृति के संबंध में आ, ये लेटर जारी किया गया है, जिसका मुहर जो है कैबिनेट के तरफ से भी लग चुका है और पास भी हो चुका है। ठीक है, तो आ, ये आपको जाति आधारित गणना में जो परिवार की मासिक आय के आधार पर आर्थिक रूप से जो गरीब परिवारों की संख्या का एक महत्वपूर्ण आंकड़ा जो सामने आया है, इसको लेकर सरकार ने यह फैसला किया है। कुल सर्वेक्षित परिवारों की संख्या लगभग दो करोड़ छिहत्तर लाख है और उनमें चौरानवे लाख से अधिक परिवार आर्थिक रूप से गरीब पाए गए हैं। जाति आधारित जनगणना के अनुसार वर्गवार आर्थिक रूप से गरीब परिवारों की विवरणी निम्न है, जो कि अब यहाँ पर सामने आ चुका है। बहुत सारे लोग यहाँ पर खफा भी थे कि जातीय आधारित जनगणना नहीं होनी चाहिए, लेकिन उस जातीय जात आधारित जनगणना के साथ साथ ये भी मालूम चला है कि कितने परिवार के जो सदस्य हैं वो गरीब लोग हैं, चाहे वो सामान्य वर्ग के लोग हों, चाहे वो पिछड़ा वर्ग के लोग हों, चाहे अत्यंत पिछड़ा से हों या अनुसूचित जाति से हो या अनुसूचित जनजाति से हो, तो सारे जो वर्ग हैं उनके सामने यहाँ पर संख्या उनकी बताई गई है। जैसे सामान्य वर्ग की आप देखेंगे तो सामान्य वर्ग की संख्या यहाँ पर बताई गई है कि और गरीब परिवारों की संख्या यहाँ पर बताई गई है। जो बिहार में कुल सामान्य वर्ग की संख्या है और जो गरीब परिवारों की संख्या है वो यहाँ पर दर्शाई गई है। ठीक है, उसी प्रकार से पिछड़ा वर्ग का जो कुल परिवारों की संख्या है और जो गरीब परिवारों की संख्या है वो यहाँ पर दर्शाई गई। तो इस आंकड़े के अनुसार, ठीक है, इस आंकड़े के अनुसार सरकार ने यह निर्णय लिया कि इनको मदद करनी चाहिए, उद्योग लगाने के लिए कुछ पैसे देने चाहिए ताकि ये खुद का रोजगार कर सकें और अपने जीवन को सुखमय बना सकें। राज्य में बेरोजगारी दर से कमी आ, कमी लाने जाने के उद्देश्य से bihar laghu udyami yojana लागू की गई है। योजना के अंतर्गत राज्य के आर्थिक रूप से गरीब सभी परिवारों को लाभान्वित किए जाने का लक्ष्य है। योजना को प्रारंभ करने के लिए वित्तीय वर्ष 2023-24 में 250 करोड़ रुपए एवं 2024-25 में सांकेतिक रूप से 1000 करोड़ रुपए का बजट प्रावधान किया जा रहा है। 1000 करोड़ रुपए, आप समझ सकते हैं, बड़ी रकम यहाँ पर पास कर दी गई है। योजना में आर्थिक रूप से कमजोर गरीब परिवारों से प्राप्त होने वाले आवेदनों की संख्या को देखते हुए अतिरिक्त बजट का प्रावधान राज्य सरकार की स्वीकृति से और किया जाएगा इसके मामले में, ठीक है। बजट योजना के लिए प्रारंभ में क्रियान्वयन हेतु वर्ष 2023-24 एवं 24-25 में क्रमशः 250 यानी 250 करोड़ सांकेतिक रूप से और 1000 करोड़ रुपए कुल एक बारह सौ पचास यानी एक हजार दो सौ पचास करोड़ रुपए की राशि पर स्वीकृति भी मिल गई है। बहुत अच्छी बात है यहाँ पर कि 1250 करोड़ रुपए राशि का यहाँ पर स्वीकृति भी मिल गया है। तो आप में से जितने भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं फटाफट से शेयर कर दीजिए, क्योंकि ये बहुत बड़ी बात है बिहार वासियों के लिए, बहुत अच्छी खबर है, बहुत गुड न्यूज है कि यहाँ पर दो-दो लाख रुपए आपको दिए जाएंगे, ठीक है। और इसमें चूकना नहीं है, बिल्कुल आवेदन करना है। मैं समझाऊंगा कि कौन सा प्रोजेक्ट आप लगाएं। अगर पहले से भी आपका प्रोजेक्ट चल रहा है, आप सिलाई कर रहे हैं, बुनाई कर रहे हैं, राजमिस्त्री का काम कर रहे हैं, तो भी आप ले सकते हैं। कैसे ले सकते हैं, इस वीडियो के अंत तक बने रहिए। राज्य के सभी आर्थिक रूप से जो गरीब परिवारों को लाभान्वित करने हेतु अतिरिक्त बजट का प्रावधान राज्य सरकार की स्वीकृति से यहाँ पर किया जाएगा। आगे आपको बता दें, योजना के लिए अर्हता तथा इसके क्रियान्वयन हेतु मार्गदर्शिका अनुसूची 1 पर संलग्न है। यह योजना संकल्प निर्गत की तिथि से प्रभावी होगा। प्रस्ताव पर राज्य मंत्री परिषद द्वारा दिनांक 16/1/2024 की बैठक में मत संख्या 9 के रूप में स्वीकृति प्रदान की गई है। यहाँ पर जो कि 16 को यहाँ पर मोहर सिग्नेचर भी लग चुका है। अब आपको बता दें, यहाँ पर सारे ज्ञापकांक दिए गए हैं। यहाँ पर ये सब जो सिग्नेचर मोहर हुआ है वो सारा कुछ यहाँ पर बताया गया है। आगे चलते हैं, यहाँ पर अब मार्गदर्शिका जो है उसके बारे में जानते हैं। जाति आधारित जनगणना में परिवार की मासिक आय के आधार पर आर्थिक रूप से गरीब परिवारों की संख्या का एक महत्वपूर्ण आंकड़ा सामने आया। कुल सर्वेक्षित परिवारों की संख्या लगभग दो करोड़ छिहत्तर लाख है और उनमें चौरानवे लाख से अधिक परिवार आर्थिक रूप से बिल्कुल कमजोर पाए गए हैं। जाति आधारित जनगणना के अनुसार वर्गवार आर्थिक रूप से गरीब परिवारों की विवरणी जो है यहाँ पर है, जो कि सामान्य वर्ग के लिए यहाँ पर बताया गया है और गरीबों परिवारों की संख्या जो है यहाँ पर बताया गया है, प्रतिशत में यहाँ पर लिखा गया है। सभी वर्गों में आर्थिक रूप से गरीब परिवार हैं, इसलिए आवश्यकता है कि गरीब परिवारों के आर्थिक उत्थान के लिए एक विशेष अभियान चलाया जाए ताकि इन गरीब परिवारों में कम से कम एक सदस्य को रोजगार का जो है वो आ, साधन मिल सके और अपने परिवार को भरण पोषण अच्छे से कर सके। अर्हता क्या क्या रहेगा? योजना के अंतर्गत लाभ प्राप्त करने हेतु अर्हताएं जो है वो निम्न प्रकार हैं। आवेदन की तिथि को लाभुक की उम्र 18 से 50 वर्ष के बीच होना चाहिए, ठीक है।
लाभुक जो है वो बिहार का निवासी होना चाहिए एवं उनके आधार कार्ड पर बिहार का पता अंकित होना चाहिए। जो ऑनलाइन अप्लाई करेंगे यानी जो लाभुक होंगे उनकी पारिवारिक आय प्रति माह छः हज़ार रुपये से कम होनी चाहिए। आवेदन देते समय अभ्यर्थी को राज्य सरकार द्वारा आय प्रमाण पत्र हेतु घोषित सम, समक्ष प्राधिकार से निर्गत पारिवारिक आय प्रति माह छः हज़ार रुपये से कम होने का प्रधान प्रमाण पत्र देना होगा। तो आय प्रमाण पत्र आप तैयार करा लीजिए साठ हज़ार रुपये का, ठीक है। साठ हज़ार या छः हज़ार से कम होना चाहिए तो पाँच पचास और पाँच दूनी दस, साठ हज़ार का आय आप बनवा लीजिए, ठीक है। मुख्यमंत्री उद्यमी योजना अनुसूचित जाति, जनजाति, अत्यंत पिछड़ा वर्ग, महिला, युवा, अल्पसंख्यक में लाभ प्राप्त कर चुके लाभुक मुख्यमंत्री लघु उद्यमी योजना के पात्र नहीं होंगे। एवं इसी प्रकार मुख्यमंत्री लघु उद्यमी योजना में लाभ प्राप्त करने वाले लाभुक मुख्यमंत्री उद्यमी योजना अनुसूचित जाति, जनजाति, अत्यंत पिछड़ा वर्ग, महिला, युवा, अल्पसंख्यक हेतु पात्र नहीं होंगे। अर्थात दोनों में से कोई एक ही योजना का लाभ प्राप्त किया जा सकेगा। यानी साफ लफ्ज में आपको समझा दें यहाँ पर कि जो मुख्यमंत्री उद्यमी योजना के तहत लाभ ले चुके हैं दस लाख रुपये वाला, जिसने पाँच लाख सब्सिडी था और पाँच लाख आपको चौरासी किस्तों में वापस करना था, वो इस योजना का लाभ नहीं लेंगे। बाकी लोगों के लिए बहुत बढ़िया मौका है। योजना का कार्यान्वयन आपको बता दें, योजना का कार्यान्वयन उद्योग विभाग द्वारा निम्न प्रकार किया जाएगा। योजना हेतु प्रत्येक वर्ष ऑनलाइन आवेदन की मांग की जाएगी। इसके लिए मुख्यमंत्री उद्यमी योजना का पोर्टल अथवा इसी प्रकार से निर्मित अन्य पोर्टल का इस्तेमाल भी किया जाएगा। आवेदन प्राप्त होने के बाद लाभान्वितों को चयन कंप्यूटराइज रैंडमाइजेशन कंप्यूटर के माध्यम से किया जाएगा। उस वर्ष के लिए निर्धारित लक्ष्य के अनुसार आवेदकों का चयन किया जाएगा तथा 20% आवेदकों को प्रतीक्षा सूची में भी रखा जाएगा। योजना के अंतर्गत लाभुकों के चयन कंडिका टू में दिए गए आंकड़ों के अनुपात में किया जाएगा। प्रत्येक परिवार में से एक व्यक्ति को ही योजना का लाभ दिया जाएगा। परिवार की परिभाषा में पति, पत्नी एवं अविवाहित पुत्र एवं पुत्री शामिल होंगे। योजना के अंतर्गत प्रत्येक लाभुक को स्वरोजगार के लिए अधिकतम दो लाख रुपए की राशि अनुदान के रूप में दी जाएगी। यह राशि तीन किस्तों में दी जाएगी। प्रथम किस्त में परियोजना लागत की पच्चीस प्रतिशत, द्वितीय किस्त में परियोजना लागत की पचास प्रतिशत और तृतीय किस्त में परियोजना लागत की पच्चीस प्रतिशत आपको प्रत्येक किस्त सदुपयोग करने के बाद अगली किस्त की राशि जो है आपको दी जाएगी। यानी एक किस्त मिल गया, उसका आप उपयोग कर लिए, अब आपके पास पैसा घट गया, फिर आपको राशि मिलेगा। प्रथम किस्त का उपयोग लाभार्थी द्वारा टॉल किट मशीन क्रय के लिए प्रयोग किया जाएगा। इसके अतिरिक्त सभी लाभुकों के प्रशिक्षण एवं परियोजना अनुश्रवण समिति पीएमए द्वारा सहायता के लिए इकाई पाँच प्रतिशत की दर से व्यय किया जाएगा। योजना के अंतर्गत अनुमान्य व्यवसाय राज्य सरकार द्वारा इस योजना के अंतर्गत दी जाने वाली राशि से अनुलग्नक एक के अनुसार व्यवसाय किए जा रह सकेंगे। राज्य अनुश्रवण समिति सूची में परिवर्तन कर सकेगी। साथ ही योजना के कार्यान्वयन भविष्य में यदि कोई कठिनाई आती है तो उस संबंध में राज्य अनुश्रवण समिति द्वारा आवश्यक दिशा निर्देश भी जारी किया जाएगा। योजना के अंतर्गत राज्य के आर्थिक रूप से गरीब सभी परिवारों को लाभान्वित किए जाने का लक्ष्य है। योजना को प्रारंभ करने के लिए वित्तीय वर्ष तेईस में अढ़ाई सौ यानी दो सौ पचास करोड़ रुपए एवं दो हजार चौबीस पच्चीस में सांकेतिक रूप से एक हजार करोड़ रुपए का बजट प्रावधान किया गया है। योजना में आर्थिक रूप से कमजोर गरीब परिवारों से प्राप्त होने वाले आवेदनों की संख्या को देखते हुए भौतिक एवं वित्तीय लक्ष्य का प्रावधान राज्य सरकार की स्वीकृति से किया जाएगा। राज्य स्तरीय लक्ष्य को जिलों में गरीब परिवारों की संख्या के अनुपात में जिला स्तर पर निर्धारित किया जाएगा। योजना का कार्यान्वयन मुख्यमंत्री उद्यमी योजना हेतु निर्धारित बजट शीर्ष से संबंधित लाभुकों के लिए किया जाएगा। योजना के कार्यान्वयन एवं अनुश्रवण हेतु राज्य अनुश्रवण समिति का गठन किया जाएगा। अपर मुख्य सचिव, प्रधान सचिव, सचिव उद्योग विभाग के अध्यक्ष, बाकी सभी अध्यक्ष का यहाँ पर नाम अंकित किया गया है। आगे आपको बता दें, यहाँ पर थोड़ा सा आगे हम आपको आओ चलते हैं तो लिस्ट ऑफ जो एक्टिविटीज़ हैं वो आपका कार्य की सूची यहाँ पर बताई गई है। तो किस किस के लिए आप ले सकते हैं पहले से ही इसका तैयारी आप कर लीजिए। जैसे आटा मिल, सत्तू एवं बेसन उत्पादन, मसाला उत्पादन, नमकीन उत्पादन, जैम जेली सॉस उत्पादन, नूडल्स उत्पादन, पापड़ एवं बड़ी उत्पादन, अचार मुरब्बा उत्पादन, फलों के जूस की इकाई, मिठाई उत्पादन, लकड़ी के फर्नीचर उद्योग के लिए आपको बढ़ईगिरी, बांस का सामान, फर्नीचर उत्पादन इकाई, नाव निर्माण, बढ़ईगिरी एवं लकड़ी के फर्नीचर, बेत का फर्नीचर, निर्माण उद्योग में आपका सीमेंट का जाली, दरवाजा एवं खिड़की इत्यादि, प्लास्टर और पेरिस का सामान, दैनिक उपयोग सामग्री में आपका डिटर्जेंट पाउडर, साबुन एवं शैम्पू, बिंदी एवं मेहंदी उत्पादन इकाई, मोमबत्ती उत्पादन, ग्रामीण इंजीनियरिंग में कृषि यंत्र निर्माण, गेट ग्रिल निर्माण एवं बिल्डिंग इकाई। ये आपका गेट ग्रिल निर्माण, इसमें बहुत सारे लोग बढ़िया है कि अपना आ, जो गेट ग्रिल का दुकान है उसमें भी आप ले सकेंगे। मधुमक्खी का बक्सा निर्माण, आभूषण निर्माण वर्कशॉप, स्टील का बॉक्स ट्रंक ट्रैंक निर्माण, स्टील का अलमीरा निर्माण, लोहार हथौड़ा और टूल किट निर्माण, बिजली पंखा, ambulance, stabiliser, inverter, UPSC, CCTV, ये सब निर्माण जो बनाते बनाते हैं, ठीक है। आईटी बिजनेस केंद्र और रिपेयरिंग मेंटेनेंस में आपको मोबाइल एवं charger repairing, auto garage, air conditioner repairing, two wheeler repairing, trial radio trading, diesel engine एवं पंप रिपेयरिंग, बिजली मोटर बाइंडिंग, ताला चाबी की मरम्मती, सैलून हो गया, ब्यूटी पार्लर के लिए भी आप ले सकते हैं, सैलून के लिए भी ले सकते हैं, dhaba, hotel, restaurant, food on wheels के लिए ले सकते हैं, ड्राई क्लीनिंग लॉन्ड्री के लिए ले सकते हैं, राजमिस्त्री भी है तो भी आप ले सकते हैं, सोना चांदी जेवर निर्माण के लिए भी ले सकते हैं, केला रेशा निर्माण, फूल का माला, सजावटी माला निर्माण वो भी ले सकते हैं। टेक्सटाइल में रेडीमेड वस्त्र निर्माण भी आप छोटा मोटा दुकान खोल सकते हैं रेडीमेड का, काशी दाकारी में भी आप ले सकते हैं, बेडशीट तकिया कवर निर्माण पर भी आप ले सकते हैं, मच्छरदानी मछली पकड़ने का जाल निर्माण पर भी आप ले सकते हैं, चमड़े के जैकेट्स निर्माण का, चमड़े के जूता निर्माण, चमड़े बैग, बेल्ट्स, वॉलेट एवं ग्लोव्स आदि का निर्माण, चमड़े एवं रेक्सिन का सीट कवर निर्माण, पीतल ब्रास नक्काशी काष्ठ कला आधारित उद्योग या पत्थर की मूर्ति का निर्माण, जूट आधारित क्राफ्ट का निर्माण या लाह चूड़ी का निर्माण, गुड़िया और खिलौना का निर्माण, टोकरी चटाई झाड़ू का निर्माण, कुम्हार मिट्टी का बर्तन खिलौना निर्माण, अन्य में राज्य अनुश्रवण समिति द्वारा निर्धारित अन्य कोई व्यवसाय आप करना चाहते हैं तो आप इस योजना का लाभ अवश्य लीजिए। दो लाख रुपए का ये लाभ आपको बहुत फायदा देगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जैसे ही ऑनलाइन अप्लाई होता है मैं उस पर एक डेडिकेटेड वीडियो बना दूंगा किस तरीके से आपको अपना ऑनलाइन अप्लाई करना है। इससे पहले आप अपना आय प्रमाण पत्र, आवासीय प्रमाण पत्र और अपना आधार कार्ड और बैंक पासबुक ये सब अपना रेडी रखें। ऑनलाइन आवेदन करने की प्रक्रिया बहुत ही जल्द आपके जो चैनल है ये wah simple इस पर अपलोड किया जाएगा। बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया। किसी भी तरह का कुछ पूछना चाहते हैं, सवाल है तो नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट्स कर सकते हैं। वैसे ये योजना आपको कैसा लगा, आप कहाँ से देख रहे हैं, हमें नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। धन्यवाद।